बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर आज हम जो बात करने वाले हैं वो है DAX से रिलेटेड। हम एक कंप्लीट प्रोजेक्ट करेंगे in Power BI. Power BI के अंदर पावर क्यूरी को भी यूज़ करेंगे और DAX के डिफरेंट एक्सप्रेशंस को यूज़ करके हम एक कंप्लीट प्रोजेक्ट करने की कोशिश भी करेंगे। अगर कोई चीज़ इसमें आपका क्वेश्चन होगा या आपको कोई चीज़ समझ नहीं आएगी, then we will look into the question answer session at the end of this video as well. तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने जो काम करना है, हमने Power BI में चले जाना है। So for example this is my main जो विंडो है वहाँ पे मैं आ गया हूँ। मैं बाकी अपनी सारी विंडोज़ वगैरह एटसेट्रा एटसेट्रा क्लोज कर देता हूँ just to open one thing. यहाँ से मैं अपना Power BI जो है इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद Power BI पे directly it will take some time. और अगर आप Power BI को फर्स्ट टाइम मेरे से सुन रहे हैं या सीख रहे हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे चले जाएं। यूट्यूब के ऊपर जाने के बाद Codanics के ऊपर चले जाएंगे। वहाँ पे जाने के बाद हमारा जो प्रॉपर Power BI की पूरी की पूरी कोर्स का प्लेलिस्ट का लिंक है वो यहाँ पे प्लेलिस्ट पे क्लिक करें, यहाँ पे लिखें Power BI, तो यहाँ पे ये आपको पूरा कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे हमारी सारी वीडियोस जो हैं Power BI के लेक्चर की वो यहाँ पे हम अपलोड करते हैं, ठीक है। सो हमारे पास Power BI कुछ इस तरीके से ओपन हो जाता है, right. So this is how our Power BI works. अब आप इस पर क्या कर सकते हैं, you can actually start a blank report, या आपने जो पहले से बनाई है उसे भी स्टार्ट कर सकते हैं। मैं बिल्कुल ब्लैंक से स्टार्ट करता हूँ, तो ये मेरे पास ब्लैंक रिपोर्ट आ गई है, ठीक है। रिपोर्ट का मतलब होता है कि Power BI की पहली विंडो जहाँ पे आपने काम करना स्टार्ट करना है, ये रिपोर्ट व्यू है, ये यहाँ पे टेबल व्यू आ जाएगा, इसके बाद यहाँ पे मॉडल व्यू है, फिर आपके पास DAX क्यूरी व्यू आ जाएगा। तो आप इस तरीके से इसको ब्लैंक में ओपन कर लेंगे। मैं कंट्रोल एस दबाऊंगा या सेव का बटन ये वाला दबाऊंगा, then I can save this inside my folder. और मैं वन ड्राइव में जाके या मैं यहाँ पे होम पे क्लिक कर देता हूँ, सेव एज पे क्लिक करता हूँ। यहाँ से मैं इसको किसी भी जगह पे सेव कर लूँगा। मैं ब्राउज़ पे जाता हूँ, मेरे पास ये विंडो ओपन होगी, तो मैं इसको अपने जो डेटा एनालिस्ट बूट कैंप का फोल्डर है वहाँ पे चले जाता हूँ और यहाँ पे मैं एक नया फोल्डर भी बना सकता हूँ इसको सेव करने के लिए। तो मैं यहाँ पे नया फोल्डर बनाता हूँ, इसको मैं नाम देता हूँ zero three Power BI DAX project, इसको नाम देते हैं। अब इसके अंदर मैं इसको ओपन करके ये वाला जो है वो DAX project का नाम रख के अपना प्रोजेक्ट सेव कर लेता हूँ। तो आप कहीं पे भी अपना जो प्रोजेक्ट है उसे सेव कर सकते हैं। मैंने इसको DAX project का नाम रख के सेव कर दिया and now it will be saved as a Power BI project. कहाँ पे मैंने सेव किया अगर आप गौर करें, so this is the location, यहाँ पे ये DAX का प्रोजेक्ट सेव हो गया। अब अगला काम हमने ये करना है, कोई भी जो डेटा सेट है उसे इंपोर्ट करना है, ठीक है। सो मैं आपको आज जिस डेटा सेट पे काम करवाने वाला हूँ वो Titanic का डेटा ही है जो हमने पहले भी जिस पे काम किया है। और वो Titanic का डेटा अगर मैं यहाँ पे लिखूँ Titanic, dataset, साथ में लिखूँ सी एस वी, और ये मेरे पास मल्टीपल Titanic के डेटा सेट्स आ जाएंगे, ठीक है, something like this. If you look into, uh, GitHub file something like this, तो आपके पास एक ये वाला डेटा सेट पड़ा हुआ है। मैं इसे सिंपली जो है वो डाउनलोड कर लेता हूँ और इसी डेटा सेट का जो लिंक है मैं आपको कमेंट सेक्शन के अंदर अभी पेस्ट कर देता हूँ ताकि आप भी इसके ऊपर काम कर सकें। और मैं इस लिंक से ये वाला डेटा डाउनलोड करता हूँ। मैंने रॉ फाइल डाउनलोड की, इसका नाम Titanic two dot C S V आ गया। मैं इसी फाइल को उठा के यहाँ पे ले आऊँगा जहाँ पे मेरा प्रोजेक्ट है, ठीक है। सो मेरे पास जो डेटा है वो यहीं से उठा के यहाँ पे मैं पेस्ट कर लेता हूँ। अब इसको मैं रीनेम करूँगा समथिंग लाइक दिस, इसको Titanic का डेटा मैं बोल देता हूँ। अब मैंने यहाँ से इस डेटा को इंपोर्ट करना है, क्योंकि ये डेटा मैं इंपोर्ट कर रहा हूँ from C S V file. So what I will do is, screen को थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ, यहाँ पे गेट डेटा पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप एक्सेल वर्कबुक से भी डेटा लेके आ सकते हैं या सी एस वी फाइल से, क्योंकि ये हमारी फाइल सी एस वी है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद जहाँ पे मेरा डेटा पड़ा है मैं वहाँ पे चला जाता हूँ very easily, something like this, और ये मेरे पास डेटा पड़ा है, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे मैंने इसे ओपन किया, you will see कि मेरा कनेक्ट हो रहा है ये वाला डेटा। इस डेटा को कनेक्ट करने के लिए आप इस तरीके से डेटा को कनेक्ट कर लेते हैं। अब आप अगर गौर करें तो आपका सारे का सारा डेटा कॉलम्स की शक्ल में आपके पास आ गया है। सी एस वी फाइल का आपको कैसे पता चलता है? जब भी आप किसी फाइल को राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाते हैं तो आपके पास उस फाइल की प्रॉपर एक्सटेंशन भी दी होती है समवेयर here, ठीक है, डॉट सी एस वी। इसके अलावा आप जब डाउनलोड करते हैं तब भी पता चल जाता है। जैसे यहाँ पे आप देखें, इसने बताया हुआ है कि ये जो फाइल है ये Titanic डॉट सी एस वी की फाइल है, ठीक है। सो यहाँ से भी आप डेटा लेके आ सकते हैं। इसके अलावा जो है वो आप फोल्डर में जाके यहाँ पे आप अपनी व्यू सेटिंग को भी चेंज कर सकते हैं, जहाँ पे आपकी एक्सटेंशंस यहाँ पे शो होने लग जाती हैं इनसाइड योर, अ, जो आपका फोल्डर होता है, तो यहीं पे उसकी एक्सटेंशन भी आ जाती हैं। So we are not going into that detail. यहाँ पे अब आपको सी एस वी फाइल आ गई। अब एक काम आप ये कर सकते हैं कि इसे डायरेक्टली लोड कर लें, ठीक है, ये पूरे का पूरा डेटा एज इट इज़ आप लोड कर लें। समथिंग लाइक फॉर एग्जांपल ये आपके पास सर्वाइव्ड का कॉलम है और बाकी आपके पास कॉलम्स हैं। आप इस डेटा को एज इट इज़ लोड पे क्लिक करें और ये डेटा आपके पास कुछ इस तरीके से लोड होना स्टार्ट हो जाए एंड यहाँ पे ये डेटा कनेक्ट होकर आपके पास लोड हो जाएगा। सो आप देखें कि यहाँ पे आपका डेटा जो है वो लोड होने लगा है, ठीक है। And when your data is loaded you can see your data. अगर आप राइट साइड पे जाएं तो ये आपके पास डेटा है Titanic का। यहाँ पे क्लिक करके आप पूरे के पूरे Titanic के डेटा को भी देख सकते हैं और यहाँ पे आप ये भी देख सकते हैं कि कौन सा डेटा मुझे क्या बता रहा है, ठीक है। दूसरी साइड आप यहाँ पे अगर क्लिक करेंगे टेबल व्यू पे तो आपको आपका डेटा टेबलेटेड व्यू के अंदर समथिंग लाइक दिस will show up as well, ठीक है। यहाँ पे आपका डेटा भी आ जाएगा। सो ये एक तरीकाकार होता है जब भी कोई डेटा आपने इंपोर्ट करना होता है। जैसे आपने डेटा इंपोर्ट कर लिया, नाउ वी विल सी कि ये किस तरीके से काम करेगा। अब यहाँ पे ये डेटा मौजूद है। आप में से काफ़ी लोग जानते हैं कि DAX जो है डेटा एनालिसिस एक्सप्रेशन की लैंग्वेज है, यानी कि Power BI के अंदर इस लैंग्वेज को यूज़ करते हुए आप मल्टीपल किस्म के, अ, फार्मूला या फंक्शंस या एक्सप्रेशंस को यूज़ करके मल्टीपल किस्म की कॉलम्स या कैलकुलेटेड मेजर्स जो हैं उनको सर अंजाम दे सकते हैं, कर सकते हैं। पुराने दौर में DAX के ऊपर बहुत ज़्यादा, अ, वीडियोस जो हैं वो आई हुई थी। एआई से पहले के दौर की बात कर रहा हूँ, which is like three to four years ago, और लोग डिफरेंट किस्म की बुक्स पढ़ते थे DAX पे। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे DAX बुक्स लिखूँ, you will find many books जो सिर्फ DAX पे और Power BI मॉडलिंग पे लिखी हुई हैं। एंड बिलीव मी, जो बड़े-बड़े Power BI के डेवलपर हैं, दे आर सेइंग कि अब इसकी ज़रूरत कम है। उसकी रीज़न क्या है? बिकॉज Power BI के अंदर एक एआई फंक्शन इंट्रोड्यूस हो चुका है which can actually show you के DAX कैसे काम करता है। वो एआई फंक्शन का नाम है क्विक मेजर्स। और ये क्विक मेजर्स जो हैं ये बेसिकली आप इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपके सामने ये सजेशन विद को पायलट आ जाता है फ़ौरन से, ठीक है। और इसके अंदर आप इस फीचर को यूज़ कर सकते हैं by signing in into Copilot. अब ये साइन इन क्या है और किस तरीके से आप को पायलट में साइन इन करते हैं? यूजुअली आप जब को पायलट की जो विंडो है, अगर आप गौर करें यहाँ पे प्रीव्यू आपके सामने आ रहा है, ये को पायलट सिमिलरली काम करता है इनसाइड Power BI। और अगर आपके पास को पायलट का अकाउंट है then it will help you a lot. For example अगर आप साइन इन पे क्लिक करें, it will bring up this thing, और इसके अंदर आप अपने ईमेल एड्रेस से साइन इन करके को पायलट को यूज़ कर सकते हैं। एंड यूजुअली ये उन लोगों के लिए अवेलेबल होती है जिनके पास Power BI, अ, जो है वो पेड वर्जन अवेलेबल है। अदरवाइज़ यहाँ पे कैलकुलेटेड मेजर्स ऑटोमेटिकली आपके सामने आ रही हैं और ये भी आप यूज़ कर सकते हैं क्विक मेजर के लिए, और ये भी इनफ होता है टू डू समथिंग, ठीक है। सो सजेशन विद को पायलट और दूसरी है कैलकुलेशन। अब अगर आपके पास ये वाली चीज़ नहीं आ रही क्विक मेजर की, what you can do, you can go to file, यहाँ पे आप ऑप्शंस एंड सेटिंग पे चले जाएंगे और यहाँ पे ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप थोड़ा सा वेट करेंगे बिकॉज ऑप्शंस विल कम, और ये प्रीव्यू फीचर्स हैं। अगर आप यहाँ पे देखें ये प्रीव्यू फीचर्स हैं, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके पास कुछ प्रीव्यू फीचर्स आ जाएंगे जिनको आप टर्न ऑन कर सकते हैं। जैसा कि ये वाले प्रीव्यू फीचर हैं जो अभी तक बेटा वर्जन में हैं, अभी फाइनली इन्होंने लॉन्च नहीं किए। तो इसमें यहाँ पे क्विक मेजर सजेशन भी है। अगर आप इसको चेक इन कर देंगे, चेक कर देंगे, then it will actually open for you. इसी तरीके से बाकी भी, अ, प्रीव्यू मेजर्स हैं, आप इनको सभी को भी, अ, ऐड कर सकते हैं, and then it's easier for you to use these kind of preview, uh, measures for you. और यहाँ पे DAX क्यूरीज विद को पायलट आप इसको भी चेक इन कर सक-, चेक कर सकते हैं, and then it will work like this. तो मैंने इसको ऑलरेडी चेक किया हुआ है, अगर आपने नहीं किया हुआ then you can do it.
So quick measure can help you by using Copilot as well, लेकिन कोपायलट के अलावा आप क्विक मेजर्स को यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो है, मैं बोलूँगा इम्प्लिसिट मेजर्स जो ऑलरेडी मौजूद हैं इनसाइड, uh, इनसाइड Power BI, आप उनको भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सो ये दो तरीके कार हैं, आप किसी भी मेजर को यूज़ कर सकते हैं, राइट। सो ये था जनाब DAX का कुछ इंट्रोडक्शन एज वेल कि आप किस तरीके से DAX को यूज़ कर सकते हैं। सेकेंडली आपके पास यहाँ पे कोपायलट को भी आप एक्टिवेट कर सकते हैं और यहाँ पे अगर आप साइन इन कर लेते हैं कोपायलट को परचेज करने के बाद, then you can use the power of Copilot as well. अब कोपायलट है क्या? अगर आप माइक्रोसॉफ्ट कोपायलट पर जाएं, यहाँ पे क्लिक करें, then this is Copilot. ये बेसिकली लार्ज लैंग्वेज मॉडल को यूज़ करता है माइक्रोसॉफ्ट 365 की जितनी भी एप्लीकेशंस हैं उनमें, ठीक है। तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं इनसाइड योर सॉफ्टवेयर। और ये काम सिर्फ Power BI में ही नहीं, आप एक्सेल में भी कोपायलट को यूज़ कर सकते हैं by using Excel Copilot function. वो कैसे आएगा? अगेन वही चीज़ है, अकाउंट पे जाके आप अगर कोपायलट को एक्टिवेट कर लेंगे then it will show you here as well, ठीक है। सो कहने का मकसद क्या है, ये है कि आप कोपायलट को मल्टीपल सॉफ्टवेयर्स के अंदर यूज़ करके उससे फ़ायदा ले सकते हैं। लेकिन ज़ाहिर बात है अगर आप कोपायलट यूज़ नहीं करना चाहते और आप साइन इन नहीं बनाना चाहते और अपना कोपायलट को, अ, यहाँ पे, अ, यूज़ में नहीं लाना चाहते, तो आप क्या कर सकते हैं, आप कोपायलट को यहाँ से सिंपली बंद करें, ठीक है। So I just closed it और आपको कुछ मेजर्स जो हैं वो खुद से सीखना पड़ेंगे। अब चलते हैं हम डेटा की तरफ। हमारा डेटा कुछ इस तरीके से नज़र आ रहा है, अगर आप गौर करें तो ये हमारा डेटा है, ठीक है। और इस डेटा पे अगर हम, अ, थोड़ी सी नज़र दौड़ाएं देन यू कैन सी कि ये जितना भी हमारे पास डेटा है ये Titanic का डेटा है और इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा मसले मसाइल हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर गौर करें तो हमारे पास जो एज का कॉलम है इसके अंदर काफ़ी मिसिंग वैल्यूज़ नज़र आ रही हैं आपको, अगर गौर करें, ठीक है। ये एज का कॉलम है और यहाँ पे काफ़ी मिसिंग वैल्यूज़ आपको नज़र आ रही हैं। इसके अलावा there are many other, uh, things, जैसे कि फेयर का कॉलम है, यहाँ पे फ़िलहाल कोई मिसिंग वैल्यू नहीं है, fare is fine, so we will keep it like that. फिर हमारे पास बाकी अदर कॉलम्स हैं जिनके अंदर मिसिंग वैल्यूज़ हैं और आप यहाँ पे क्लिक करने के बाद उन मिसिंग वैल्यूज़ को देख भी सकते हैं। वो कैसे आती हैं, अगर आप यहाँ पे क्लिक करें, फिल्टर करें किसी भी चीज़ को, तो जो ब्लैंक वैल्यूज़ होंगी वो मिसिंग वैल्यूज़ होंगी। तो जैसे यहाँ पे कोई भी चीज़ नहीं आ रही, ब्लैंक है सब कुछ, तो मैं इसको जब चेक इन करता हूँ, चेक करता हूँ, तो मेरे पास सिर्फ और सिर्फ इसकी मिसिंग वैल्यूज़ आएंगी जो इस कॉलम की हैं, ठीक है। सो इस वजह से यहाँ से हमारे पास ये मिसिंग वैल्यूज़ पड़ी हैं और हमारे पास जो डेक का कॉलम है, डेक के कॉलम में तो बेबहा मिसिंग वैल्यूज़ पड़ी हैं। ये फिल्टर फंक्शन है जो एक्सेल के अंदर भी काम करता है और यहाँ पे भी वैसे ही काम करता है। डेक के अंदर अगर मैं क्लिक करूँ तो यहाँ पे चेक कीजिएगा, सिर्फ और सिर्फ डेक के अंदर मल्टीपल मेरे पास जो हैं वो मिसिंग वैल्यूज़ हैं। और अगर मैं इसको जूम आउट करूं तो अगर मैं इसको क्लिक करके यहाँ पे नीचे लेके आता हूँ, आप देखें यहाँ पे लिखा आ रहा है कि 688 मिसिंग वैल्यूज़ हैं, ठीक है, रोज़ 688 हैं। तो डेक के कॉलम के अंदर काफ़ी ज़्यादा मिसिंग वैल्यूज़ मौजूद हैं, राइट। फिर हम आते हैं जनाबे वाला अपने दूसरे कॉलम की तरफ जो एज का कॉलम है। मैं इसमें क्लिक करता हूँ और ब्लैंक पे क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे मेरे पास ब्लैंक वैल्यूज़ जो हैं, अगर मैं थोड़ा सा इसको ऊपर नीचे करूँ तो 177 मेरे पास ब्लैंक वैल्यूज़ हैं। अब होता यह है कि जब 50% से ज़्यादा या 80% से ज़्यादा कोई मिसिंग वैल्यूज़ हों तो हम उस कॉलम को ज़्यादातर रिमूव कर देते हैं। तो पहला हम ये काम करेंगे कि डेक के कॉलम को टोटली हम रिमूव कर देंगे। सो यहाँ पे मैं राइट क्लिक करके इसको डिलीट पे क्लिक कर दूंगा and this will remove deck column, ठीक है। डेक का कॉलम यहाँ से रिमूव हो गया और ये चेंजेस हमारे डेटा के अंदर आ चुकी है। अगर आप गौर करें यहाँ पे ये डेटा था हमारा और इसमें से डेक का कॉलम हमने रिमूव कर दिया। अब अगला काम हमने क्या करना है, मिसिंग वैल्यूज़ जो हमारे पास एज के अंदर हैं उनको हमने रिप्लेस करना है मीन के साथ। क्यों रिप्लेस करना है मीन के साथ और क्यों हमें बाकी और वैल्यूज़ के साथ रिप्लेस नहीं करना, तो मेरी वीडियो है इम्प्यूटिंग मिसिंग वैल्यूज़ Codanics. अगर आप ये लिखेंगे तो आपके सामने ये वैल्यूज़ आ जाएंगी, ये आ जाएगा मिसिंग वैल्यूज़ इम्प्यूटेशन मेथड। ये Codanics की एक घंटे की वीडियो है, अगर आप इसको देखेंगे आपको समझ आ जाएगी कि आप क्यों मिसिंग वैल्यूज़ को इम्प्यूट करते हैं या नल वैल्यूज़ क्या होती हैं और किस तरीके से हम उन्हें डील करते हैं। सो बताने का मकसद यह है कि आप यहाँ पे अब ब्लैंक वैल्यूज़ को मीन के साथ रिप्लेस करेंगे, यानी कि एवरेज के साथ इसको रिप्लेस करेंगे एज के कॉलम में, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अच्छा, अब होता क्या है कि जब हम यहाँ पे अगर आप गौर करें एज का कॉलम है, ये डेसिमल फॉर्मेट के अंदर है, जनरल यहाँ पे लिखा हुआ है, but this is actually a decimal format, और इसको मैं यहाँ से न्यूमेरिक फॉर्मेट या डेसिमल फॉर्मेट के अंदर भी चेंज कर सकता हूँ। So for example like this, तो ये डेसिमल फॉर्मेट है और डेसिमल टू पॉइंट तक हमारी वैल्यूज़ है, ठीक है। ये एज का कॉलम जो है, और यहाँ पे समराइजेशन इसकी जो है हम अपने तरीके से भी कर सकते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एवरेज पे क्लिक करूँगा तो ये मेरे पास एवरेज की बेस पे इसकी समराइजेशन हो जाएगी, और अगर मैं सेपरेट किसी और तरीके से इसको समराइज करना चाहूँगा तो I can actually do that one as well, ठीक है। अच्छा, अब एज के कॉलम को हम कैसे डील करते हैं, अगर आप गौर करें हमारे पास यहाँ पे DAX का फंक्शन भी मौजूद है, हमारे पास मॉडल व्यू भी मौजूद है यहाँ पे, ठीक है, और हमारे पास ये क्यूरी एडिटर भी मौजूद है। यहाँ पे हमारे पास मल्टीपल किस्म की चीज़ें मौजूद हैं। हमने क्या करना है, ट्रांसफॉर्म डेटा पे क्लिक करना है, ठीक है, और यहाँ पे ट्रांसफॉर्म डेटा पे आ जाना है। रिपोर्ट व्यू के अंदर जाने के बाद ट्रांसफॉर्म डेटा पे क्लिक करना है, ट्रांसफॉर्म डेटा पे यहाँ पे आ जाना है हमने, ठीक है, सही है। ट्रांसफॉर्म डेटा पे आ गए।
आने के बाद हमारे पास यहाँ पे पावर क्यूरी एडिटर ओपन हो जाएगा। ये हमारे पास पावर क्यूरी एडिटर ओपन हो चुका है, ठीक है। जैसे हमने एक्सेल के अंदर भी इसको ओपन किया था, और अब आप गौर करें जो भी आप काम करेंगे यहाँ पे साइड पे आता जाएगा। हमने क्या करना है, एज में जितनी भी हमारी मिसिंग वैल्यूज़ हैं हमने वो देखनी है। अब आप अगर गौर करें थोड़ा सा तो एज के अंदर जो मिसिंग वैल्यूज़ हैं those are being represented by null, ठीक है, null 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 values. आप इसको सॉर्ट भी कर सकते हैं based on the null values. For example अगर मैं इसको असेंडिंग ऑर्डर में करूं तो ये मेरे पास सारी की सारी नल वैल्यूज़ टॉप पे आ गई हैं, ठीक है। सो ये हम अब इस डेटा को प्रिपेयर करेंगे और नल वैल्यूज़ को हम इम्प्यूट करेंगे। पहला तरीकाकार ये होता है कि इन नल वैल्यूज़ को इम्प्यूट हम करें और इनको रिप्लेस कर दें किसी एक नॉन वैल्यू के साथ, ठीक है। और वो नॉन वैल्यू क्या हो ये आपको पहले पता होना चाहिए, राइट। अब इसके काम के लिए हमें अगर एज के कॉलम के मीन के साथ नल वैल्यू को रिप्लेस करना है then we need to look into something कि वो वैल्यू क्या है। से फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ और फॉर एग्जांपल इसको मैं इस वक्त इसको मिनिमाइज करता हूँ and I want to do something here. से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे डेटा पे आता हूँ, यहाँ पे आ जाता हूँ और यहाँ पे मैं न्यू मेजर को कैलकुलेट करता हूँ। I click on new measure. New measure पे यहाँ पे आके इस पर क्लिक करता हूँ and you can see I can not work because Power Query editor is open. तो पहले मैं उसे बंद कर लेता हूँ। बंद करने के बाद यहाँ पे आ जाता हूँ। अब ये मेरे पास जो नई मेजर यहाँ पे मैंने लगाई है, राइट क्लिक करता हूँ, न्यू मेजर यहाँ से भी ऐड हो जाएगी। ये पुरानी चेंजेस जो हैं वो यहाँ पे अप्लाई हो रही हैं जो मैंने की थी। अच्छा, मैं राइट क्लिक करता हूँ या इस पर क्लिक करके न्यू मेजर को ले आता हूँ। अब न्यू मेजर जैसे मेरे पास आएगी, इस मेजर का नाम है मेजर, या मैं इसको कह देता हूँ average underscore age. Average age की एक मेजर है जो मैं यहाँ पे लूँगा, यहाँ पे लिखूँगा मैं एवरेज, एवरेज ऑफ व्हाट। अब हमें वो चीज़ ढूंढनी है जिसकी हमने एवरेज लेनी है। मैंने Titanic के एज की एवरेज लेनी है and then I will press enter, या मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये DAX की एक कैलकुलेटर मेजर मेरे पास आ जाएगी which I can have a look now. Average age जो है मेरे पास वो यहाँ पे आ गई है, ठीक है, दिस इज एवरेज एज। और अगर आप इसको व्यू करना चाहते हैं then you can actually see this as a measure. और इस मेजर को व्यू करने के लिए आप यहाँ पे अगर क्लिक करें तो ये मेजर ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएगी 29.70। ये आपने याद रखना है 29.70, ये हमारे पास एक मेजर है, ठीक है, 29.700। अब मैं डेटा ट्रांसफॉर्म पे जाता हूँ, ट्रांसफॉर्म डेटा करता हूँ और यहाँ पे दोबारा से आने के बाद एज के कॉलम पे क्लिक कर लेता हूँ, समथिंग लाइक दिस। अब मैं क्या करूँगा, अब अगर आप गौर करें आपके पास यहाँ पे ट्रांसफॉर्म के अंदर जाने के बाद यहाँ पे दो तीन ऑप्शंस हैं। पहली ऑप्शन है कि यहाँ पे आप फिल पे क्लिक करके डाउन एंड अप फिल कर सकते हैं अगर आपके पास टाइम सीरीज़ का डेटा या सम अदर डेटा टाइप है। ये इस केस के लिए ज़रूरी नहीं है, हम यहाँ पे ये काम नहीं कर सकते। तो मैं क्या करूँगा, रिप्लेस वैल्यू पे क्लिक करके रिप्लेस वैल्यूज़ करूँगा एंड रिप्लेस वैल्यूज़ पे क्लिक करने के बाद now I will replace values. पहले जो मैं फाउंड करूँ, फाइंड करूँगा वो है नल वैल्यू, जैसे हम किसी भी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर करते हैं। और इनको रिप्लेस किसके साथ करूँगा, मैं या तो कोई डेसिमल वैल्यू यहाँ पे दे देता हूँ या मैं कोई और वैल्यू दे देता हूँ। सो फॉर एग्जांपल जो मुझे पता है 29.97 इस तरीके से हमारे पास वैल्यू आई थी, या 28.97 या 29.07। तो ऑन एन एवरेज अगर मैं इसको 29 से भी रिप्लेस कर दूँ, then I can write 29.07 something like this. ठीक है, ओके करता हूँ। लुक, अब आपकी जितनी नल वैल्यूज़ थी वो ऑटोमेटिकली रिप्लेस हो गई हैं विद मीन वैल्यू, और सिर्फ नल वैल्यूज़ रिप्लेस हुई हैं, नीचे वाली वैसे की वैसे ही हैं। अगर आप थोड़ा नीचे हैं तो ये नीचे वाली सारी की सारी वैल्यूज़ वैसे ही हैं। तो हमने क्या किया है, अपनी नल वैल्यूज़ को यहाँ पे इम्प्यूट कर लिया है। ठीक है, so this is how you can impute null values, right. यहाँ पे क्लियर होगी बात। अब जैसे मैंने इसको इम्प्यूट किया, I will go back to home page. Home page पे जाने के बाद यहाँ पे आके मैं इसको क्लोज एंड अप्लाई पे क्लिक कर दूंगा। जैसे मैंने क्लोज एंड अप्लाई पे क्लिक किया, now it will ask me कि जो डेट, जो डेटा में चेंजेस आई हैं वो यहाँ पे रखनी है। मैंने कहा बिल्कुल रखनी है। अच्छा, 29.57 था, हम इसके साथ भी रिप्लेस कर सकते हैं। मैंने इसको 29.07 के साथ किया। So it is totally up to you. अगर आप चाहते हैं 29.57 के साथ करना तो आप दोबारा जाएं ट्रांसफॉर्म डेटा में, जाने के बाद यहाँ पे चेक करें आपने क्या किया था, रिप्लेस वैल्यू का फॉर्मूला लगाया था ना, यहाँ पे ये चेक कीजिएगा। अब पावर क्यूरी एडिटर कैसे काम करता है, ये मेरे पास इसकी हिस्ट्री सेव है। मैं थोड़ा सा ऊपर जाता हूँ, जाने के बाद यहाँ पे 29.57 कर देता हूँ, ठीक है। और यही था काम जो हमने पीछे किया था। मैं इसको अपडेट करता हूँ। नाउ यू विल सी जहाँ पे 29.07 था वो सारी की सारी 29.57 हो गई हैं। And this is the beauty of using Power Query editor. और इसके अंदर फार्मूले को हम इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मैं क्लोज एंड अप्लाई पे क्लिक करता हूँ एंड ये मेरे सामने दोबारा से डेटा के अंदर चेंजेस हो रही हैं। I will wait a bit, जैसे मैं वेट कर लूँगा then I will go to table view. यहाँ पे आपके पास अब कोई भी ब्लैंक वैल्यू नहीं है, you will not find any blank value here, ठीक है। अब हमारे पास जो ब्लैंक वैल्यू है वो है जनाबे वाला इम्बार्क टाउन के अंदर। अगर आप गौर करें सिर्फ इसमें इम्बार्क टाउन में हमारे पास ब्लैंक वैल्यू है। तो हम क्या करेंगे, इसका काउंट चेक करेंगे। इम्बार्क टाउन में के अंदर जो हमारे पास वैल्यूज़ हैं इनका हम काउंट चेक करेंगे। इसके कई तरीके कार हैं, इम्बार्क और इम्बार्क टाउन सेम चीज़ है। हम क्या करेंगे, सिंपल तरीका यह है कि आप मैनुअली चेक कर लें। मैं एस पे क्लिक करता हूँ, जैसे मैंने एस पे क्लिक किया, now I have 644 values जो एस की हैं, ठीक है, 644 वैल्यूज़।
यहाँ पे चेक करें, मैं आपको दोबारा से ज़रा गौर करके दिखाता हूँ। मैंने फ़िल्टर लगाया सिर्फ साउथहैम्पटन से जिन्होंने ट्रैवल किया वो 644 है। इसका मतलब है मुझे डायरेक्टली आइडिया मिल गया कि 891 तो टोटल है, तो इसका मतलब एस जो है वो सबसे ज़्यादा वैल्यू रखता है। अगर मैं दूसरों को देखना चाहूँ क्यू यानी कि क्वींसलैंड, तो वो सिर्फ सिर्फ 77 है। इसी तरीके से अगर मैं सी पे क्लिक करूँ तो ये मेरे पास है सिर्फ और सिर्फ 168। तो I will what I do is I will replace those blank values जो मेरे पास ब्लैंक्स हैं। यहाँ पे मैं एस लिख दूंगा सिंपली, जो यहाँ पे लिखा हुआ था एस, इसको एडिट करके एस लिख दूंगा, यहाँ पे भी एस लिख दूंगा। अब आप गौर, गौर करें, I can not edit this thing. तो मैं क्या करूँगा, मैं एडिट क्यूरी में जाऊँगा, ठीक है। तो जैसे मैं एडिट क्यूरी में गया हूँ, यहाँ पे आके मैं जाऊँगा जनाबे वाला अपना जो एम्बार्क टाउन का है कॉलम, यहाँ से मैं ब्लैंक वैल्यू को चेक करूँगा। चेक करने के बाद ये मेरे पास चीज़ें आ गई हैं। अब एम्बार्क टाउन के अंदर यहाँ पे हम लिखेंगे कि कौन सी वैल्यू आनी चाहिए। और अगर आप गौर करें यहाँ पे हमारे पास फार्मूला आ रहा है table dot select row replace values each, embark town के इक्वल जहाँ पे ये वाली वैल्यू है हम इसको रिप्लेस करना चाहते हैं। So how can we do that is, मैं यहाँ से साउथहैम्पटन जो है साउथहैम्पटन के साथ इसको रिप्लेस करूँगा ब्लैंक वैल्यूज़ को, ठीक है। सो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद मैं इसको भी कॉपी कर लेता हूँ, इसके जो स्पेलिंग्स है मेरे पास वो आ जाएंगे। So for example these are the spellings, copy कर लिया, यहाँ पे क्लिक किया, again I will go to transform and then I will go to replace values. Replace value यहाँ से फाइंड करना है हमने नल, रिप्लेस करना है टेक्स्ट के साथ, ठीक है। और अब अगर आप गौर करें यहाँ पे एडवांस ऑप्शन भी है कि match the entire cell content, ठीक है। सो हमने इंटायर सेल कंटेंट को मैच करना है। अगर आप ना भी करें तो it's fine because we know कि हमने कोई यहाँ पे एक्स्ट्रा स्पेस वगैरह नहीं डाली। मैं ओके करता हूँ तो यहाँ पे आप चेक कीजिएगा हमारी जो ब्लैंक वैल्यूज़ हैं, let me see, okay it's not coming as a null value. So हमें क्या करना है, यहाँ पे इन सभी को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हम जाते हैं रिप्लेस वैल्यू पे जाते हैं, यहाँ से इसको मैं ऐसे ही छोड़ देता हूँ, यहाँ पे मैं साउथहैम्पटन लिख देता हूँ। Let's see how it works और it doesn't work, yes now it's works. जैसे आप टेक्स्ट में सेव करते हैं ना, अब आपको नल नहीं लिखना पड़ेगा। नल वैल्यूज ज़्यादातर आप तब यूज़ करते हैं जब डेसिमल ऑप्शन हो, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे डेसिमल नहीं था, टेक्स्ट वैल्यू है, तो हमें नल लिखने की ज़रूरत नहीं है। Same goes with this thing. अच्छा, आप राइट क्लिक करके यहाँ से भी रिप्लेस वैल्यू को देख सकते हैं, तो यहाँ पे भी मैं सिंपली एस लिख दूंगा and it will work like charm. So मेरे पास मिसिंग वैल्यू सारी की सारी रिमूव हो गई हैं। अच्छा, अगर आप अब गौर करें तो मुझे साउथहैम्पटन और इम्बार्क, ये दोनों सेम कॉलम है ना, अगर आप गौर करें यहाँ पे सिर्फ एक एक फर्स्ट करेक्टर लिखा हुआ है उनका अल्फ़ाबेट, और यहाँ पे उन्होंने पूरा का पूरा लिखा हुआ है, तो ये डुप्लीकेटेड कॉलम है मेरे पास, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है एम्बार्क की, मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। रिमूव आप कैसे करते हैं, बेसिकली जो भी आपके पास यहाँ पे कॉलम होता है यहाँ पे आप रिमूव कर देते हैं सिंपली। सो ये आपके पास रिमूव हो गया। इसको मैं होम पे जाके क्लोज एंड अप्लाई करूँगा, ये मेरे मेन डेटा सेट में से भी रिमूव हो गया। So it will wait take some time, जैसे वो टाइम आया ये मेरे पास रिमूव हो गया। So now I don't have any kind of missing value. अगर मैं इसको बारी बारी देखूं, पहला ओके है, दूसरा कॉलम भी ओके है हमारे पास, तीसरा कॉलम भी ओके है, चौथा कॉलम भी ओके है, राइट, पांचवा कॉलम भी ओके है, राइट, पेरेंट चिल्ड्रन वाला भी ओके, फेयर साइज भी ओके, क्लास भी ओके, हु भी ओके है, अडल्ट मेल भी ओके है, नो ब्लैंक वैल्यूज, एम्बार्क टाउन भी ओके है, अलाइव ये भी ओके है, अलोन ये भी ओके है। So we don't have any column जिसके अंदर मिसिंग वैल्यूज ना हो, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। अच्छा, अब हम एक और काम करने वाले हैं, हम यहाँ पे नए कॉलम ऐड करेंगे यूजिंग DAX फंक्शंस। नए कॉलम यानी कि कैलकुलेटेड कॉलम्स ऐड करेंगे। Reason to do that is, जब भी आप कोई डेटा एनालिसिस करते हैं DAX के थ्रू, आप डेटा को प्रिपेयर करने के लिए या तो कॉलम्स को रिमूव करते हैं, ठीक है, या तो मिसिंग वैल्यूज़ को इंप्यूट करते हैं, या you do some other things जो रिलेटेड होती हैं उसी एक डेटा से। फॉर एग्जांपल मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं। We will actually are going to create new column, just give me one second. Yes, so पहला हम क्या कॉलम नया क्रिएट करेंगे, अगर आप गौर करें इस पूरे डेटा के अंदर, ये Titanic का डेटा है, तो अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करूं, सर्वाइव्ड का मतलब है कि वो लोग जो सर्वाइव किए या नहीं किए। आठ सौ इक्यानवे टोटल पैसेंजर्स हैं। सर्वाइव्ड अगर ज़ीरो है तो इसका मतलब कोई सर्वाइव नहीं किया वो वाला बंदा, वन है तो वो सर्वाइव किया। पी क्लास का मतलब है कि जो पैसेंजर क्लास है फर्स्ट सेकंड थर्ड। सेक्स का मतलब है कि मेल या फीमेल जेंडर। एज हमारे पास आ गई। सिबलिंग स्पाउस का मतलब है कि क्या उसका कोई स्पाउस था साथ या उसके बहन भाई थे। पार्च का मतलब है पेरेंट या चिल्ड्रन अगर उसके साथ थे। फेयर का मतलब किराया। फर्स्ट सेकंड थर्ड क्लास हमारे पास फिर आ गई। तो अगर आप गौर करें ये वही पैसेंजर क्लास है, ये न्यूमेरिक कॉलम है, ये हमारे पास कैटेगोरिकल है, and we need both of them. Who का मतलब है मैन या वुमेन, वही मेल या फीमेल वाला ही सीन है, लेकिन मैन या वुमेन इज डिफरेंट। क्यों? क्योंकि यहाँ पे चाइल्ड भी है, ठीक है, तीसरी क्लास हमारे पास आ गई, that's why we will keep it. Adult male का मतलब है कि जो एडल्ट हैं एटीन से ऊपर जिनका जो वो हैं एज में, ये जहाँ से उन्होंने titanic पे सवार हुए थे वो, अलाइव का मतलब है क्या अभी ज़िंदा है या नहीं, अलोन का मतलब है क्या वो अकेले थे या नहीं, ठीक है। सो ये सारे के सारे हमारे पास कॉलम हैं। हम पहला कॉलम अब इसमें ऐड करने वाले हैं which is very, uh, easy to do. आप यहाँ पे क्लिक करें, ठीक है, मैं यहाँ पे आता हूँ, titanic के यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप न्यू कॉलम ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करके आप न्यू कॉलम ऐड करें। जैसे आपके पास न्यू कॉलम आया, अब देखिएगा DAX जो है आपको कॉलम का नाम पूछ रहा है पहले, सही है। सो मैं इस कॉलम का जो नाम है उसको मैं रखता हूँ फैमिली साइज, फैमिली साइज, ठीक है। फैमिली साइज इस कॉलम का नाम है। और हम क्या करेंगे, जो सिबलिंग स्पाउस हैं और पेरेंट चिल्ड्रन हैं, इन दोनों को जमा करेंगे और उसके अंदर एक भी जमा कर देंगे, जिससे हमारा पूरा फैमिली साइज आ जाएगा। For example sibling and spouse, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, titanic का जो हमारा डेटा है titanic, जैसे मैंने titanic लिखा उसके अंदर से हम दो वैल्यूज़ लेने वाले हैं which is sibling spouse and parent children. तो मैं यहाँ पे पहले सिबलिंग स्पाउस ले लेता हूँ, ठीक है, titanic का सिबलिंग स्पाउस प्लस, अब मैं आगे जाता हूँ फिर titanic, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ, एंड यहाँ पे आप लिखेंगे पेरेंट चिल्ड्रन। अगर मैं सिंपली इस पे एंटर करता हूँ तो मेरे पास जो फैमिली का साइज़ आया है वो सिर्फ इन दोनों कॉलम्स को मिला के आया। अब आप एक और बात पे गौर करें कि इन दोनों के अलावा वो बंदा खुद भी तो शामिल है ना, वो पैसेंजर जिसका फैमिली साइज़ हम देख रहे हैं। So that's why what we are going to do is to select this column and add plus one, enter. तो फैमिली साइज़ का मतलब है अगर वो बंदा अकेला है तो वन आ जाएगा, ठीक है, अगर वो अकेला नहीं है, जैसे यहाँ पे फॉल्स है तो टू आ जाएगा based on the, uh, sibling spouse. तो इस तरीके से हमने एक नया कॉलम ऐड कर दिया। This is called data transformation या डेटा मॉडलिंग, और इसके थ्रू आप डेटा ऐड कर पा रहे हैं, ठीक है। तो फैमिली का आपके पास आ गया। अब इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक कॉलम है जिसका नाम है अडल्ट मेल, सिर्फ और सिर्फ मेल, लेकिन हम एक नया कॉलम ऐड करेंगे। यहीं पे मैं राइट क्लिक करके भी कॉलम ऐड कर सकता हूँ, something like this, new column, और इसके अलावा मैं किसी भी कॉलम पे क्लिक करने के बाद न्यू कॉलम पे क्लिक करूँगा तो मेरे पास नया कॉलम आ जाएगा। अब इस नए कॉलम का नाम हम क्या रखने वाले हैं, लेट मी शो यू। मैं इसका कॉलम रखूँगा, कॉलम का नाम रखूँगा एज ग्रुप। एज ग्रुप से क्या मुराद है कि जो हमारे पास titanic की एज है जिन बच्चों की, अगर वो अठारह से कम है तो वो बच्चे हैं, वरना वो अडल्ट हैं। तो हम दो ग्रुप बनाएंगे, एक का नाम होगा अडल्ट्स, दूसरे का नाम होगा चाइल्ड, अडल्ट और चाइल्ड। और हम इस न्यूमेरिक कॉलम को कैटेगोरिकल कॉलम में कंडीशनल ऑपरेटर को यूज़ करके ऐड करने वाले हैं। कंडीशनल ऑपरेटर क्या है, याद करें DAX के lecture, greater than, less than, equal to, equal equal to, not equal to, ये सारे ऑपरेटर जो हैं कंडीशनल ऑपरेटर्स हैं। लेट्स सी, यहाँ पे मैं लिखता हूँ अब इफ, अगर इफ़ Titanic की जो एज है इज़ ग्रेटर देन इज़, मैं कहता हूँ लेस देन 18, अगर Titanic की एज 18 से कम है देन आप लिखो कि ये है चाइल्ड का ग्रुप, ठीक है। अदरवाइज आप लिख दो ये है अडल्ट का ग्रुप, ठीक है। सो इस तरीके से आप इफ़ कंडीशन लगाते हैं, इफ़ यानी कि फंक्शन, फिर Titanic की एज अगर लेस देन 18 साल है तो इसका मतलब है कि ये चाइल्ड ग्रुप में है, एंड अगर 18 या 18 साल से ऊपर है देन यू विल से कि ये अडल्ट है, ठीक है। अब आप देखेंगे एक नया कॉलम ऐड होगा जिसका नाम होगा एज ग्रुप। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ले जनाब एज ग्रुप का कॉलम ऐड हो गया जिसमें दो वैल्यूज़ हैं, अडल्ट एंड चाइल्ड, और उसकी कंडीशन किसके साथ मैच कर रही है, आपके सिबलिंग, सॉरी एज के ऊपर, ठीक है। एज ग्रुप आपके सामने आ गया। एज ग्रुप क्या है, बेसिकली आपको बताता है कि किस तरीके से आपकी एज जो है वो मैटर करती है, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब क्या होगा, हम इसी के अंदर मल्टीपल और काम करेंगे बेस्ड ऑन द फॉर्मूला जो हम देख रहे हैं, और वो मल्टीपल काम किस तरीके से किए जाएंगे, हम अब कुछ मेजर्स ऐड करेंगे। तो मैं वापस रिपोर्ट व्यू पे जाता हूँ, यहाँ पे न्यू मेजर को ऐड करूँगा और न्यू मेजर जो हैं डिफरेंट किस्म की हम देखेंगे। पहली न्यू मेजर है, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपको नज़र आए। इस मेजर का मैं नाम रखता हूँ, ये कैलकुलेटेड मेजर है, इस मेजर का मैं नाम रखता हूँ सर्वाइवल रेट। सर्वाइवल रेट को रखने के बाद आपको कुछ चीज़ों का ख्याल रखना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि सर्वाइवल रेट का जो फॉर्मूला है इसके बाद आप क्या करेंगे, यूजुअली आप करते हैं सम ऑफ सर्वाइव्ड, ठीक है, सर्वाइव्ड का जो कॉलम है उसका सम, एंड देन आप काउंट करेंगे रोज़ को कि टोटल कितने हैं Titanic की रोज़, और उस पर उसे डिवाइड कर देंगे। से फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे लिखते हैं सम, मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। सम लिखने के बाद आप करेंगे Titanic का जो सर्वाइव्ड कॉलम है, ठीक है, यानी कि जो Titanic का सर्वाइव्ड कॉलम है इसका सम लो। सम लेने के बाद इसको काउंट भी करो, बल्कि अगर मैं आपको सम को ही दिखाऊं तो सर्वाइवर रेट से पहले हमने जब सम लिया, इसको ऐड किया, अब मैं आपको दिखाता हूं सर्वाइवर रेट में जब सम लिया तो हमारे पास क्या चीज़ आई। तो मैं यहाँ पे सर्वाइवर रेट पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि हमारे पास 342 जो लोग हैं वो सर्वाइव किए हैं। सर्वाइवल जो बेसिकली आपके पास एक मेजर है, ठीक है, सर्वाइवल रेट। तो अब मैंने क्या करना है, इसको मैंने डिवाइड करना है टोटल पे, यानी कि 342 डिवाइडेड बाय 891। लेकिन उसके लिए मैं यहाँ पे डिवाइड का फंक्शन यूज़ करूँगा, पीछे डिवाइड, और मैं सम ऑफ इसको डिवाइड करूँगा टोटल काउंट रोज़ पे। तो मैं यहाँ पे काउंट रोज़ करूँगा किस चीज़ की, मैं काउंट रोज़ करूँगा titanic की, titanic डेटा की, ठीक है। And this is how you can divide the column और आपके पास सर्वाइवल रेट आ जाएगा। आप यहाँ पे चेंज देखिएगा, इस जगह पे क्या चेंज आती है देखिएगा। Let me see, survival rate, survival rate divide sum of Titanic survived over Titanic की count rows. Let me see, this shouldn't be like this. Uh, no, मैं दोबारा से इसको देखता हूँ। There is something wrong. Survival rate, there is something wrong with the formula. Let me see. इसका एक तरीकाकार और है कि मैं सर्वाइवल रेट पे जाऊँ और यहाँ से पहले चेक करके देखूँ कि जो मेरे पास काउंट रोज़ का फार्मूला है वो सही चल रहा है कि नहीं। काउंट रोज़ ऑफ titanic, ये है जनाबे वाला मेरे पास फार्मूला। लेट्स सी, 891, ये फार्मूला ठीक है। और दूसरा है सम का फार्मूला, सम ऑफ titanic के अंदर सर्वाइव्ड। इसको मैं देखता हूँ, एंटर करता हूँ, ये है 342। तो <clears throat> इसका फिर ये तरीकाकार हो सकता है डिवाइडेड बाय काउंट रोज़ और इसके अंदर हम titanic को रख दें। लेट्स सी अगर ये इस तरीके से काम करता है तो इस तरीके से सही। Still it's coming survival rate 0, that shouldn't be. Count rows Titanic, let me see, मेरे पास जो गलती आ रही है वो कहीं किसी वजह से गलती तो नहीं आ रही। तो इसका एक दूसरा तरीका ये भी हो सकता है कि हम किसी और कॉलम को काउंट कर लें, बजाय इसके हम काउंट पे क्लिक करें, titanic के अंदर जाने के बाद एज का कॉलम जो है, क्योंकि वो उसमें मिसिंग वैल्यूज़ कोई नहीं, उस पर काउंट करके देखें। Now it's working, let's see, same वही चीज़ आ रही है। So what we can do is divided by 891, let's see.
Then something is wrong. Let me check again. Enter 342, 342 divided by 891, 0. There is something wrong. So divide 342 comma 891. Yes, there is something wrong in the formula, or maybe I'm not doing in the right way. Let me see. So the other thing is, I what I'm going to do is I will try again, then I will look into it, क्योंकि मुझे लगता है कि डेसिमल प्लेसेस का चक्कर हो सकता है। So I will do it this sum Titanic of survived and then comma count rows of Titanic data and then I will close this. यहाँ पे आके तो इतनी रोज नहीं लगनी, यहाँ पे एक ब्रैकेट आनी है, ये वाली क्लोज होनी है, यहाँ पे आ गई and now it's working fine. Decimal places का ही चक्कर था इसके अंदर। अगर मैं इसको थोड़ा सा डेसिमल प्लेसेस को चेक करूँ तो I can actually look into this card और इस कार्ड के ऊपर जाके हम एडिटिंग कर सकते हैं, समथिंग लाइक दिस। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ then I can go back on this card और इस कार्ड के डिफरेंट किस्म की ऑप्शंस को मैं यूज़ कर सकता हूँ टू शो द डेटा। जैसे यहाँ पे ये फॉर्मेट पे मैं क्लिक करूँगा और ये फॉर्मेटिंग मेरे पास आ जाएगी and then I can actually format the data और यहाँ पे मेरे पास, अ, इशू जो है वो रिजॉल्व हो जाएगा। बाय द वे प्रॉब्लम जो थी, अ, मेरी तरफ से थी, डेसिमल प्लेसेस की वैल्यूज़ की प्रॉब्लम थी एंड नाउ इट्स करेक्टेड। तो ये मेरे पास सर्वाइवल रेट है विच इज़ पॉइंट थ्री एट, ठीक है। सो इसका मतलब ये है कि अगर मैं कैलकुलेटर यहाँ पे ओपन करके आपको एक सिंपल सा फार्मूला दिखाऊं जो मैंने यहाँ पे लगाया है, लेट मी सी, अच्छा भाई यहाँ पे चेक करें, 342 डिवाइडेड बाय 891 इक्वल टू पॉइंट थ्री एट थ्री एट है। इसको अगर परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो 38% हमारे पास टोटल सर्वाइवल रेट है। यही फार्मूला मैंने यहाँ पे लगाया है। आप इसको मल्टीप्लाइड बाय, अ, 100 भी कर सकते हैं अगर आपने इसको फ-, फार्मूले को मल्टीप्लाई करना है और इसको परसेंटेज के अंदर कन्वर्ट करना है, और otherwise you can select this data और इसकी फॉर्मेट जो है वो आप चेंज कर सकते हैं परसेंट के अंदर। So it's totally up to you. तो ये मेरे पास एक दूसरा कॉलम था जो हमने बनाया and now we will go towards our next column, जिसके अंदर हम देखेंगे कि एक और कैलकुलेट, सॉरी, कैलकुलेटेड मेजर एक और किस तरीके से बनाई जा सकती है और वो बहुत आसान होगी और वो हम किस तरीके से बना सकते हैं। Uh, लेट्स सी।
अब यहाँ पे ये हो गया सर्वाइवर रेट। एक और यहाँ पे मेजर को मैं ऐड करता हूँ एंड यहाँ पे न्यू मेजर ऐड करता हूँ। न्यू मेजर ऐड करने के साथ ही यहाँ पे इसको जूम इन में करता हूँ। यहाँ पे हम करेंगे percent of total survivors. Let's see, जो मैंने अभी आपको बात बताई इसी को थोड़ा सा और डिवाइड करते हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ percent of total survivors ORs. यहाँ पे हम करेंगे वही चीज़ डिवाइड। डिवाइड किसको करना है, सर्वाइवर रेट जो है हमारे पास आ चुका है, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ सर्वाइवर रेट। इसको हमने डिवाइड करना है, किस चीज़ पे करना है, हमने इसको यहाँ पे एक और हमने मेजर को कैलकुलेट करना है। कैलकुलेट, उस मेजर का नाम क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। सम आपने करना है, मैं इसको जूम इन जूम आउट करूँ ताकि आपको ईजिली नज़र आए। सम ऑफ, सम ऑफ हम करेंगे survived, Titanic survived and comma all करेंगे हम और साथ में लिखेंगे Titanic, ठीक है। And then it will show us the percent survivor rate. Let me see अगर मेरे पास ब्रैकेट्स सारी की सारी ठीक है, अगर ना हुई then we have to check that and here one is missing. Yes, now it's fine. तो ये हमारे पास परसेंट ऑफ टोटल सर्वाइवर्स जो है वो हमारे पास आ गई। इसको मैं ऐड करता हूँ और ये भी मेरे पास इस तरीके से ज़ीरो में आ रही है। Then I have to again do the same formatting thing and then it will be easily corrected. Let me check कहाँ पे मसला है, डेसिमल प्लेसेस में auto display units none and categorical label no, call out values 55, that's fine, size and style, date, data formatting, percent of total survivor, formatting option हमारे पास जो है ऑटो है, we can write here maybe numeric and so on, ठीक है। सो इस तरीके से आपके पास परसेंट ऑफ टोटल सर्वाइवर आ जाएगा। And you can add multiple more, uh, other DAX measures और कॉलम्स एज वेल अगर आप करना चाहते हैं, वरना आपकी मर्ज़ी है कि आप जिस तरीके से भी इसको रखना चाहें। मैं इसको यहाँ से न्यूमेरिक को रिमूव करता हूँ एंड, uh, इसको भी यहाँ से रिमूव करते हैं, इसको भी डैशबोर्ड से रिमूव करते हैं, इसको भी रिमूव करते हैं। So from here we can see कि हमारे पास कॉलम्स भी आ गए हैं, हमने कैलकुलेटेड मेजर्स भी कर रही हैं। Now we can make sense out of it. अगर आप चाहते हैं कि आपने एडिशनल, uh, जो है वो डिफरेंट किस्म की DAX के सिंटैक्स को यूज़ करके आप कुछ और भी करना चाहते हैं, कैलकुलेट मीडियन करना चाहते हैं फॉर सर्वाइवर या कुछ और करना चाहते हैं, you can also do that. और अगर मैं यहाँ पे, अ, एज की बेस पे एक फार्मूला लिखूं तो मेरे पास एक नया कॉलम आ जाएगा। मैं इसको डायरेक्टली कॉपी पेस्ट कर देता हूँ ताकि आपके लिए ईजी हो जाए समझना। यहाँ पे एक नया मैं फार्मूला लिख देता हूँ। ये है जो वो फार्मूला कि आप फेयर पर एज की बेस पे डिवाइड करेंगे Titanic का फेयर डिवाइडेड बाय एज, तो आपके पास फेयर पर एज आ जाएगा कॉलम, ठीक है। So this is how you can see. और इस पूरे कॉलम को आप डेसिमल पॉइंट वैल्यूज़ के अंदर भी कन्वर्ट कर सकते हैं और यहाँ से ऑटो के बजाय आप टू भी रख सकते हैं, वन भी रख सकते हैं, it's totally up to you, ठीक है। सो इस तरीके से आप डेसिमल वैल्यूज़ को सेट कर सकते हैं। मैंने वहाँ पे न्यूमेरिक लिख दिया था पिछले वाली में, वहाँ पे टू रख देंगे तो that's fine. So this is how you can change the numerical values. और तीन भी रख सकते हैं, दो भी रख सकते हैं, यूजली दो से तीन इनफ होती हैं। तो ये हमारे पास कॉलम आ गया, अ, फेयर पर ईयर ऑफ एज, यानी कि एज की बेस पे हमने फेयर के कॉलम को ले लिया। अब इसके अलावा मल्टीपल काम आप और भी कर सकते हैं, लेकिन हम डायरेक्टली अब डैशबोर्ड की तरफ मूव करते हैं ताकि हमारे पास जो, अ, जितने भी हमने कॉलम वगैरह कैलकुलेट करने थे वो हमारे पास आ चुके हैं। And now we will see कि हमारे पास जो डैशबोर्ड है वो किस तरीके से बनता है इसका। हम चले जाएंगे वापस जनाबे वाला अपने पावर क्यूरी के ऊपर, सॉरी, रिपोर्ट व्यू के ऊपर। अब यहाँ पे डिफरेंट किस्म के हम डैशेस जो हैं वो ऐड करेंगे, डैशबोर्ड्स। और सबसे पहले मैं काम ये करता हूँ कि मैं यहाँ पे बार क्लस्टर बार चार्ट भी कर सकता हूँ और ये ग्रुप बार चार्ट या क्लस्टर कॉलम चार्ट ये भी कर सकता हूँ। इसको मैंने किया, ये वाला मेरे पास जनाबे वाला बार चार्ट है। मैं फॉर्मेटिंग जो है वो बंद करता हूँ और यहाँ पे आप अगर देखें इसको यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम डेटा देंगे। अगर मैं एक्स एक्सिस के अंदर कोई डेटा रखता हूँ, से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे, अ, आप कह सकते हैं कि, अम, से for example male and female का डेटा रखना है हमने, तो मैं एक्स पे रख देता हूँ सेक्स यानी कि मेल एंड फीमेल, और यहाँ पे वाई पे रख देता हूँ एज। तो ये हमारे पास मेल और फीमेल की एज आ गई है, ठीक है। और अगर आप एवरेज एज रखना चाहते हैं वो भी आपके पास है, यहाँ पे ये इसके अंदर कैलकुलेटेड। अगर आप मिनिमम सम रखना चाहते हैं it's totally up to you. Legend के अंदर मैं एज ग्रुप ऐड कर देता हूँ, let me सी। आप यहाँ पे क्लिक करके भी एज ग्रुप पे क्लिक कर देंगे तो आपके सामने वो एज ग्रुप आ जाएगा। Let me सी, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ये मेरे पास एज ग्रुप आ गया। And now you can see कि आपके पास ये जो एक, um, बेसिक एक चार्ट आ गया, this is how it looks like. आपके पास मेल है, फीमेल है और इनके अंदर एडल्ट एंड चाइल्ड है, ठीक है। अगर आप ये नहीं चाहते तो एज ग्रुप के बजाय आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं से फॉर एग्जांपल हु के साथ, डब्ल्यू एच ओ जो हमारा कॉलम था। तो यहाँ पे आपको समझ आ जाएगी कि चाइल्ड, मैन एंड वुमेन, ठीक है। ऑफ कोर्स ये सेंस कम बना रहा है क्योंकि man and women and child these are three different things, तो इस वजह से ही मैंने वहाँ पे एज ग्रुप को रखा था, समथिंग लाइक दिस।
ठीक है, ये मेरे पास एज ग्रुप आ गया। अब एक और कॉलम हम, एक और चीज़ हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं। फॉर एग्जांपल पाई चार्ट में ऐड करता हूँ समथिंग लाइक दिस, और इस पाई चार्ट के अंदर मैं लीजेंड्स ऐड करता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं फैमिली साइज़ को ऐड कर देता हूँ, ये है फैमिली साइज़ एक से लेकर ग्यारह तक, और यहाँ पे मैं वैल्यूज़ भी ऐड करनी है, और then this pie chart will be working fine. यहाँ पे अगर मैं ऐड करता हूँ से फॉर एग्जांपल एज की वैल्यूज़, तो ये इस तरीके से आ जाएगी मेरे पास। इट्स वेरी क्लटर्ड, इस वजह से it doesn't make any sense कि हम फैमिली साइज़ को ऐड करें एक्स एक्सिस में। तो मैं क्या करता हूँ, मैं अलाइव को ऐड करता हूँ एक्स एक्सिस में, जो ज़िंदा है या नहीं है, और उन्होंने कितना किराया दिया था, ठीक है, फॉर एग्जांपल लाइक दिस, ठीक है। अब अगर गौर करें, जो बेचारे ज़िंदा हैं उन्होंने तकरीबन सोलह अशारिया पाँच पाँच के पाउंड्स दिए, और जो दूसरे थे जो फौत हो गए उन्होंने बारह अशारिया चौदह पाउंड दिया। यानी कि जो बेचारे फौत हो गए थे sum of fare by alive, वो हमारे पास कुछ इस तरीके से आ रहा है। अगर आप अलाइव के बजाय इसी को आप क्लास पे डिवाइड करें, दैट मेक्स मोर सेंस। मैं क्लास पे डिवाइड करता हूँ, नाउ यू नो कि फर्स्ट क्लास का फेयर कितना इकट्ठा हुआ, थर्ड का कितना एंड सेकंड का कितना। So this is how it looks like कि first second and third class का फेयर कितना इकट्ठा हुआ था, ठीक है। So this is some basic, uh, chart, मैं यहाँ पे इसको रख देता हूँ and then we are going towards the donut chart. मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ and then we can see कि हमारे पास जो एवरेज, uh, नहीं एज ग्रुप है, इसको लीजेंड में रखता हूँ, एडल्ट एंड चाइल्ड। और अब मैं बताता हूँ यहाँ पे कि एडल्ट एंड चाइल्ड की एज ग्रुप के अंदर सर्वाइवल रेट कितना था। लेट्स सी। सो ये सर्वाइवल रेट है एडल्ट एंड चाइल्ड का, तो ये सर्वाइवल रेट कुछ इस तरीके से आपको नज़र आएगा, परसेंटेज में भी और वैसे भी है। So if we look here, now you have survival rate based on the age group, ठीक है, कितना चाइल्ड बचे, कितने परसेंट सर्वाइवल रेट अडल्ट का था, ठीक है। अब एक और हम काम करते हैं, वो ये करते हैं कि हम एक से फॉर एग्जांपल एक और चार्ट इसके अंदर ऐड करते हैं, which is, uh, I would say ये स्कैटर चार्ट, ठीक है। स्कैटर चार्ट सिर्फ दो न्यूमेरिक वेरिएबल्स का बनता है, तो मैं वैल्यूज़ जो हैं वो ऐड करता हूँ, एक्स पे करता हूँ सम ऑफ फेयर, नहीं सम नहीं करना, हमने यहाँ पे डोंट समराइज पे क्लिक करना है ताकि सारी की सारी वैल्यूज़ हैं। तो फेयर आ गया हमारा एक्स एक्सिस पे एंड वाई एक्सिस पे हमारे पास आ गई एज। इसका मतलब ये हुआ एज एवरेज नहीं हमने करनी, डोंट समराइज पे क्लिक कर देता हूँ। This is how our data will look like. अगर मैं एज को ऊपर ले जाऊँ, फेयर को नीचे ले आऊँ, then it makes more sense. Age इधर आ गया एंड देन फेयर मेरे पास आ गया यहाँ पे। So now you can understand कि किस जगह पे क्या चीज़ चल रही है। और अगर मैं फर्दर इसमें ऐड करूँ लीजेंड और मैं यहाँ पे ऐड कर दूँ क्लास, Now you can have an idea कि किस जगह पे कौन सी क्लास ने कितना फेयर पे किया था और उनकी एज क्या थी। And this is how your scatter plot looks like. Age यहाँ पे बढ़ती जा रही है और किराया ऊपर को बढ़ता जा रहा है। इसका मतलब है कि ये दो ऊपर जो हैं ये फर्स्ट क्लास के पैसेंजर हैं because of this blue colour. जो जामनी कलर है वो थर्ड क्लास के पैसेंजर है और जो ऑरेंज कलर के हैं वो सेकंड क्लास के पैसेंजर हैं। So you can have an idea कि किसने कितना किराया दिया और उम्र कितनी थी। और ये जो लोग यहाँ पे मौजूद हैं ये तकरीबन यंग हैं, सत्ताईस से चालीस साल की उम्र के दरमियान दरमियान है अगर यहाँ पे देखें। सो इन दोनों की बेस पे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि how this thing were working for them, ठीक है। So this is how you can create another one. अब इसके अलावा आप डायरेक्ट वैल्यूज़ भी ऐड कर सकते हैं। वो वैल्यूज़ क्या है, अगर मैं यहाँ पे सर्वाइवल रेट को ऐड करूँ, this is survival rate, so मैं इसका ऐसे ही एक कार्ड ऐड कर सकता हूँ यहाँ पे सर्वाइवल रेट का। इसके अलावा मैं यहाँ पे अगर मैं सिर्फ survival rate by male and female add कर दूँ तो this will look like this, यानी कि फीमेल ज़्यादा बची हैं और मेल्स कम बचे हैं। बजाय इसके अगर मैं इस पर क्लिक करूँ और सर्वाइवल रेट को मैं हु की बेस पे डिवाइड करूँ, यानी कि बच्चे ज़्यादा बचे हैं, औरतें या बंदे, तो आप देखें, आपको भी पता है जब भी कोई डिज़ास्टर होता है तो या तो बच्चों या औरतों को पहले जाने दिया जाता है, मर्दों को एंड पे जाने दिया जाता है। So that's how you can look here as well कि सर्वाइवल रेट सबसे ज़्यादा औरतों का है, फिर बच्चों का है, फिर मर्दों का है, ठीक है। And this is showing you कि किस तरीके से हमारे पास डिफरेंट चीज़ें चलती हैं। एक और काम हम कर सकते हैं कि सर्वाइवल रेट को ही मैं दोबारा से लिखता हूँ, ये आ गया सर्वाइवल रेट। अब एक और देखिएगा चीज़, इसी सर्वाइवल रेट की बेस पे मैं ये भी अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि किस क्लास का सर्वाइवल रेट सबसे ज़्यादा था। तो मैं क्लास पे क्लिक करता हूँ and here you go, first class के ज़्यादातर पैसेंजर बचाए थे इन्होंने, सेकंड क्लास के कम बचाए थे एंड थर्ड के बिल्कुल ही कम। उसकी वजह क्या है, ऑफकोर्स जब आप ज़्यादा किराया देते हैं तो उसके पर्क्स होते हैं, तो वो पर्क्स यहाँ पे आ गए थे, ठीक है। अगर मैं इसे पे क्लिक करके रखूँ और मैं यहाँ पे लीजेंड्स भी ऐड करना चाहूँ कि उनमें औरतें कितनी थी और मर्द कितने थे या बच्चे कितने थे, so I can do that as well, something like this. अब आप देखें ये जो आपके पास एक प्लॉट आया है, इट शोज यू मेल और फीमेल, फर्स्ट क्लास में से फीमेल ही ज़्यादा बची थी, बंदे फिर कट बचाए उन्होंने, और मेल जो हैं वो दूसरे में भी कम और थर्ड में भी कम। And this is how you interpret your data based on different things, ठीक है। एंड ये इस तरीके के जो चार्ट होते हैं, these charts helps you a lot. और अगर आप चाहते हैं इस चार्ट को ऐसे बनाना, you can also create this one, this one, this one. तो it's totally up to you कि आप किस तरीके से चार्ट बनाना चाहते हैं, स्टैक बनाना चाहते हैं, ग्रुप बनाना चाहते हैं, बार बनाना चाहते हैं, या आप इस तरीके से सिर्फ और सिर्फ डिफरेंट किस्म के स्टैक्ड जो परसेंटेज है वो शो करवाना चाहते हैं। सो जस्ट क्लिक हियर और आपके चार्ट जो है वो चेंज हो जाएंगे। यही नहीं, अभी फॉर्मेटिंग पे जाके।
आप इन्हीं चार्ट्स को और भी डिफरेंट तरीके से डेटा ड्रिलिंग कर सकते हैं इसकी, यानी कि ये जो आपके पास डेटा आया है इसको आप सेव भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे क्लिक करके इसी डेटा को एक्सपोर्ट भी कर सकता हूँ, शो एज टेबल भी कर सकता हूँ एंड न्यू कैलकुलेशन भी कर सकता हूँ। मैं शो एज टेबल करता हूँ तो ये मेरे पास इस तरीके से इसका टेबल आ जाएगा और ये मुझे बताएगा कि कौन सा बंदा कहाँ पे कैसे बचा था। फर्स्ट ये सर्वाइवल रेट है, फर्स्ट क्लास का और फीमेल का पॉइंट नाइन सेवन, दूसरे का मेल का पॉइंट थ्री सेवन है, यानी कि टोटल जो बचे हैं उसमें से सतानवे फ़ीसद और, अ, पॉइंट थ्री सेवन फ़ीसद जो हैं मेल का परसेंटेज रेट है टोटल मेल में से, और फीमेल का नाइन सेवन है। सो ये हमें एक डिफरेंट आइडिया प्रोवाइड करता है कि आपका डेटा किस तरीके से नज़र आ रहा है। ठीक है, बैक टू द रिपोर्ट। तो ये हमारे पास इस तरीके से एक डैशबोर्ड बन रहा है और हम उस पर काम कर रहे हैं अभी। So let's see the next thing, family size की बात करते हैं। मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ फैमिली साइज ऐड करता हूँ, ये मेरे पास फैमिली साइज आ गया। Sum of family sizes total सोलह सौ सतानवे वो बोल रहे हैं कि जो, अ, पैसेंजर्स थे अकॉर्डिंग टू देम, लेकिन आई डोंट नो कि इतने थे या नहीं। ये फैमिली साइज़ की बात हो रही है। मैं आप फैमिली साइज़ को डिपेंड, अ, अलाइव की बेस पे बनाता हूँ। देखें जी, ये है वो आइडिया जो बताता है sum of family size by alive. जो अलाइव हैं वो इतने बच गए हैं, जो नहीं अलाइव वो इतने बच गए हैं। ठीक है, अब इसको मैं फर्दर क्लास की बेस पे भी डिवाइड कर सकता हूँ। मैं लीजेंड में जाके ये वाली क्लास को ऐड कर दूंगा and here you go. Now you have nice idea कि आपके पास जो फैमिली साइज है वो कैसे बचा है। ठीक है, इसको अगर मैं जूम इन करूँ कंट्रोल और स्क्रॉल अप करके, नाउ यू कैन सी कि आपके पास sum of family size by alive and class is this one. First है जो वो ब्लू है, ये वाला लाइट ब्लू, सेकंड ये है, थर्ड ये है, and then you have other thing. और आपको एक चीज़ का अंदाज़ा हुआ यहाँ पे कि थर्ड क्लास में फैमिली ज़्यादा होती है। ऐसे ही है, समझ आई बात की या नहीं आई? अगर मैं यहाँ से सिर्फ और सिर्फ अलाइव का कॉलम हटा दूँ, नाउ यू कैन सी कि सबसे बड़ी फैमिली थर्ड क्लास में होती है। अब ये हमें क्या बता रही है चीज़, इट शोज़ अस कि हमारे जो लोग हैं, लुक, हमारे जो लोग हैं वो किस तरीके से फैमिलीज़ को लेके जाते हैं और मेंटेन करते हैं। सबसे ज़्यादा फैमिली साइजेस जो था वो थर्ड क्लास में था, क्योंकि जिसके बेचारे के सिबलिंग स्पाउस या बच्चे ज़्यादा हैं, that person is actually not paying for first class. और यूजुअली जो अलोन लोग हैं वो फर्स्ट क्लास में सफ़र करते हैं। मैं भी आपको एक तरीका बताता हूँ। हम एक और प्लॉट यहाँ पे क्रिएट करते हैं। अभी तो मैं इसको अलाइव भी ऐड कर देता हूँ जस्ट टू शो यू। एक और प्लॉट मैं यहाँ पे क्रिएट करूँगा which will show you a very nice overview. और वो किस किस्म का ओवरव्यू होगा I will show you now. अच्छा देखिएगा, हमारे पास है अलोन का कॉलम, सॉरी गो बैक, यहाँ पे क्लिक करता हूँ मैं अलोन के कॉलम को ऐड करता हूँ, दिस इज़ अलोन। ठीक है, ये आ गया मेरे पास अलोन। अब देखिएगा मैं क्लास इसके साथ ऐड करूँगा, ये आपको अंदाज़ा हो जाएगा। <clears throat> अगर आप कोई प्लॉट बनाना चाहते हैं उसका भी अंदाज़ा हो जाएगा। अलोन है और ये क्लास है। सो चेक कीजिएगा, यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि जो क्लास काउंट है, let me see, count of class, ऐसे नहीं करना है, इसको अलोन करना है। uh, इसको मैं वाई एक्सिस पे ले आता हूँ अलोन को, एंड बल्कि ऐसे नहीं है, we will do that here. Alone आ गया एक्स एक्सिस पे हमारे पास, और देन आ गया हमारे पास से फॉर एग्जांपल क्लास लीजेंड में, and then we have, let me see, ना ना, we are going in wrong direction. So इसको हम पिवट टेबल के थ्रू ऐड कर लेते हैं। अलोन आ गया जी हमारे पास, this is alone, and then we have inside this we have class. So अब अगर गौर करें तो फर्स्ट क्लास में जो हमारे पास फर्स्ट क्लास है, ठीक है, और फॉल्स है, फिर हमारे पास सेकंड क्लास है, फॉल्स है, थर्ड क्लास है, और ये सारी चीज़ें। हम यहाँ पे क्लिक करके काउंट पे क्लिक करेंगे, डिस्टिंक्ट काउंट पे, ठीक है, और यहाँ पे क्लिक करके भी डिस्टिंक्ट काउंट पे हमारे पास जो है वो आ जाएगा। काउंट पे क्लिक करते हैं, so we have this, don't summarize, count of alone, and here we go. Check करें, अब हमारे पास क्योंकि थर्ड क्लास के अंदर पैसेंजर बहुत ज़्यादा होते हैं, सो यू कैन से कि count of alone is 491 in third class, बाकी सारे के सारे जो हैं वो दूसरे हैं। यहाँ पे काउंट ऑफ अलोन है 216 और यहाँ पे काउंट ऑफ अलोन है 184, second, first and third class के अंदर, ठीक है। And this is how your whole thing is actually working. और हमने अभी तक अलोन और दूसरों को सेपरेट नहीं किया, so I will put that into legend as well. Here we go. अगर कोई बंदा अकेला है सो ये है उसका अलोन का, और अगर वो अलोन नहीं है तो वो होगा ब्लू, ठीक है। ये हमारे पास जो है पर्पल कलर है, इसका मतलब है अगर कोई ट्रूली अलोन है, यानी कि अकेला सफ़र कर रहा है, 324, 109 और 104। अगर वो अकेला सफ़र नहीं कर रहा तो वो यहाँ पे थर्ड क्लास में, एंड देन फर्स्ट क्लास में, एंड देन सेकंड क्लास में। सो यूजुअली बताने का मकसद ये है कि फर्स्ट क्लास में जो पैसेंजर की रेशो होती है अलोन सफ़र करने की वो ज़्यादा होती है as compare to third class and second class. Of course third class में ज़्यादा नंबर क्यों है, क्योंकि पैसेंजर ज़्यादातर थर्ड क्लास में है। And this is how you can show कि किस तरीके से आपका जो कॉलम है वो मैटर कर रहा है, समथिंग लाइक दिस। और अगर आप चाहें तो इसको मल्टीपल और प्लॉट्स के अंदर भी कन्वर्ट कर सकते हैं। Let me see how many plots we can create, something like I would say this plot looks good, so we can keep it like this. तो हमारे पास कुछ डैशबोर्ड इस तरीके से बन गया, इसको फाइनलाइज भी कर सकते हैं आप। डैशबोर्ड पे अगर आप क्लिक करें ऑप्टिमाइज़ भी कर सकते हैं इसको, और डिफरेंट किस्म की इसके अंदर और भी चेंजेस कर सकते हैं। लेकिन आई वुड रिकमेंड कि आप इसके ऊपर और भी काम करें और इसके अंदर और भी डिफरेंट किस्म के जो फार्मूले हैं, जो इसके अंदर डिफरेंट किस्म की चीज़ें हैं, वो आप ऐड करते जाएं, ताकि आपका जो फॉर्मेटिंग है किसी भी एक डैशबोर्ड की या रिपोर्ट की वो अच्छे से बन जाए। अब यही डैशबोर्ड अगर आप मोबाइल पे देखना चाहते हैं it will look like this, और यहाँ पे देखना चाहते हैं it will look like this. And secondly यहाँ पे अगर आप क्लिक करें, सो अगर आप यहाँ पे क्लिक करें सो यू कैन सी कि आप इसी डैशबोर्ड को अच्छे से बना सकते हैं। अच्छा, तो ये है हमारे पास जनाबे वाला फर्स्ट पेज। इसके अलावा सेकंड पेज भी बन सकता है, कैनवस का बैकग्राउंड भी आप चेंज कर सकते हैं, and there are many other things जो आप कैनवस की सेटिंग को चेंज करके लेके आ सकते हैं। तो ये फॉर्मेटिंग अगर आप करना चाहें so go for it. Wallpaper add करना है वो भी कर सकते हैं, कलर आपने अगर डार्क करना है वो भी कर सकते हैं कैनवस का, and there are many other things जो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ग्रिड लाइंस लगानी है वो भी आ जाएंगी, स्नैप टू ग्रिड आपने करना है वो भी आ जाएगा, एंड देन लॉक ऑब्जेक्ट करना है वो भी आ जाएंगे। So there are many things which you can do based on your, uh, जो आपके चार्ट्स हैं, ठीक है। सो यहाँ पे अगर आप चाहें तो उनकी जो थीम है वो अपनी मर्ज़ी से भी चेंज कर सकते हैं। So for me this is how you can create different kind of dashboards using Power BI. I know इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा चेंजेस होने वाली हैं और उसके लिए मैं रिकमेंड करूँगा कि आप हमारे यूट्यूब के चैनल पे जाएं, वहाँ पे जाने के बाद Codanics पे चले जाएं, Codanics में जाने के बाद प्लेलिस्ट में जाएं, यहाँ पे लिखें आप Power BI। लिखने के बाद ये प्लेलिस्ट आपके सामने आएगी, इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप थोड़ा सा नीचे जाएंगे, समथिंग लाइक दिस। तो यहाँ पे मैंने Power BI का जो डैशबोर्ड है उसे बनाना भी सिखाया हुआ है और उस पर अच्छी खासी चेंजिंग करके आप डैशबोर्ड को और भी अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। सो मैंने प्रॉपर इसका कंप्लीट प्रोजेक्ट जो है यहाँ पे बना के दिखाया है। ये है जी डैशबोर्ड का वो प्रोजेक्ट, आप इसको देख सकते हैं। सो यहाँ पे आके आप इस तरीके से फाइनल डैशबोर्ड भी अपना डिज़ाइन कर सकते हैं और उसको फॉर्मेट कर सकते हैं, जिससे आपका ये वाला डिज़ाइन जो है ये और भी अच्छा शाइन करेगा। And then you can actually publish this dashboard as your tool. यहाँ तक अगर आपको समझ आ गई है तो दैट्स गुड। ये था जी आज का हमारा वन टू वन प्रोजेक्ट, जिसमें हमने कुछ DAX के फंक्शंस यूज़ किए और कुछ हमने और काम किया। एक चीज़ आपको और बता दूं, आपने कुछ भी करना है DAX के फंक्शंस को यूज़ करते हुए तो आप अपना डेटा सेट जो है उसकी कॉपी उठा के चैट जीपीटी में डाल के वहाँ से DAX के फंक्शन भी पूछ सकते हैं। कैसे पूछने हैं वो मैं आपको अभी बता देता हूँ वेरी क्विकली। आप चैट जीपीटी पे चले जाएँ या को पायलट पे भी चले जाएँ, समथिंग लाइक हियर, और इस को पायलट पे आके भी आप पूछ सकते हैं, but I will go to ChatGPT. ChatGPT पे जाने के बाद फॉर एग्जांपल मैं स्टार्ट नाउ पे क्लिक करता हूँ। ये मेरे पास चैट जीपीटी है। मैं क्या करूँगा, अपना जो डेटा है Power BI के अंदर जो मेरा डेटा पड़ा हुआ है, मैं यहाँ से उसको थोड़ा सा कॉपी कर लूँगा, if I can do that. यहाँ से मैं सेलेक्ट करके, नॉट फ्रॉम हियर, मेरे पास जो मैंने फाइल डाउनलोड की थी वो भी कर सकता हूँ, और otherwise I can actually file export Power BI template तो हमने सेव कर लिया। लेट मी सी कि मैं अगर इसको राइट क्लिक करके एडिट क्यूरी में जाऊँ तो ये मेरा कोई Titanic का डेटा है। अगर मैं इसी को Titanic के डेटा को यहाँ से ओपन करना चाहूँ excel में, so I will just copy this data. छोटी सी एग्जांपल मैं कॉपी करूँगा या मैं पूरा डेटा भी कॉपी कर सकता हूँ, it's totally up to me. So अगर मैं इस पूरे डेटा को भी कॉपी करता हूँ, समथिंग लाइक दिस, आ जा भाई आ जा, यहाँ तक, ठीक है। Then I will copy this, I will go back here, मैं इसको बोलूँगा show me some commands of DAX to clean and prepare this data set for my Power BI project. मैं यहाँ पे उस डेटा को पेस्ट करूँगा, एंटर करूँगा, एंड देन जनाब वाला ChatGPT will be telling me all the things which I can do for this data set. और आपको DAX को याद करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आप देखें कि आपको पूरी कंडीशंस के फॉर्मूले के साथ ये सिखाएगा कि कैसे आपने फिलिंग जो करनी है, अ, कॉलम्स की, आप किस तरीके से बाग को फिल करेंगे, बाकी चीज़ों को कैसे फिल करेंगे, किस तरीके से आपने डिफरेंट चीज़ों को यूज़ करते हुए काम करना है। इवन कि आपको पावर क्यूरी एडिटर का भी बताएगा, and at the end removing duplicates and some other things as well. So आप यहाँ से पूछ सकते हैं give me some ideas to create ideas to create a dashboard as well. तो आप जब ये पूछेंगे तो ये आपको डैशबोर्ड भी बना के प्रॉपर उसका तरीका भी देगा कि कैसे कौन-कौन से कॉलम्स को आप कहाँ पे ऐड करें, की मैट्रिक्स क्या होने चाहिए, and how you can add different kind of demographics and so on so forth. इसको आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, अपना प्रोजेक्ट बना सकते हैं, and then you can apply with that project and you can publish that project in your portfolio. Portfolio में कैसे ऐड करना है और डैशबोर्ड बना के आप किस तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं, इसी Power BI की सीरीज़ के अंदर इंशाल्लाह आपको मैं सिखाता जाऊँगा। आज के इस लेक्चर के लिए इतना ही। Write down in the comment section अगर आपको DAX का A to Z project की कुछ समझ लगी है, कैसे डैशबोर्ड बनाना है और कैसे एक चीज़ को शुरू से लेकर एंड तक फाइनलाइज करना है with the sense of data, तो दैट वुड बी नाइस। अपना ख्याल रखें, subscribe नहीं किया तो please do it as soon as you can, and see you in the next one. Take care, अल्लाह हाफिज़।